नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल Growpunji में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे सेक्टर के स्टॉक्स के बारे में, जिन स्टॉक्स में हमें काफी टाइम से काफी अच्छा ग्रोथ तो देखने को मिल ही रहा है, लेकिन दोस्तों बात करें अभी की तो अभी भी हमें काफी मल्टीपल ग्रोथ देखने को मिल रहा है और अभी आगे हमें और कितना मल्टीपल ग्रोथ देखने को मिल सकता है इस बारे में भी हम डिटेल में जानेंगे। जहां हम एक एक stock के बारे में डिटेल एनालिसिस करेंगे, किस stock में एंट्री लेनी चाहिए, किस stock को अवॉइड करना चाहिए, इस बारे में भी हम डिटेल में जानने वाले हैं। जहां सबसे पहले हम बात करने वाले हैं Rail Vikas Nigam Ltd stock के बारे में, जिसे शॉर्टकट में आरवीएनएल नाम से भी जाना जाता है। stock की प्राइस चल रही है 141 और stock ने फ्राइडे के दिन साढ़े नौ परसेंट की पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। दोस्तों ऑलरेडी हमें इस stock में सिर्फ और सिर्फ टू वीक के अंदर 80 से 90 परसेंट तक का अपट्रेंड देखने को मिला है। काफी अच्छा और बेहतरीन अपट्रेंड देखने को मिला है। जहां सेकंड नंबर का stock है वो है इरकॉन, जिसमें हमें पांच परसेंट की पॉजिटिव क्लोजिंग देखने को मिली है। थर्ड नंबर का stock है IRFC। दोस्तों ये तीनों के तीनों जो stock है वो रेलवे सेक्टर के stock है और तीनों stock में कहीं ना कहीं एक अच्छा अपट्रेंड देखने को मिल रहा है। लेकिन अभी किस stock में एंट्री बनानी चाहिए, किस stock में प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, ये सब कुछ आज की वीडियो में जानने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो एंड तक जरूर देखिए। वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे जाने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और ऐसे stock मार्केट में स्टॉक्स की न्यूज और स्टॉक्स की एनालिसिस करके मैं आपके लिए लेके आता रहूं। और साथ ही दोस्तों आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन करना बिल्कुल भी ना भूले, जहां हम टेलीग्राम पर आपके लिए stock मार्केट रिलेटेड कई सारी news, short term stocks, long term stocks और ऑप्शन स्ट्रेटेजी, जहां आप सेफ साइड मल्टीपल ग्रोथ और सेफ साइड एक अच्छा प्रॉफिट कर सकते हैं, जो आपको काफी कुछ हमारे टेलीग्राम पर ऑलरेडी देखने को मिल जाएगा। तो जरूर से जरूर टेलीग्राम ज्वाइन करें। दोस्तों सबसे पहले हम बात करने वाले हैं आरवीएनएल की। दोस्तों आरवीएनएल पर ऑलरेडी हमने वीडियो बनाया था जहां क्लियर कहा था जब stock की प्राइस चल रही थी 93-94, आप जाकर उस वीडियो को जरूर से जरूर देखें। यहाँ पर आपको वीडियो मिल जाएगा जहां हमने क्लियर कहा था कि आरवीएनएल में हमें 110 के target देखने को मिल सकते हैं, बट stock में हमें 110 से भी ज्यादा target देखने को मिल चुके हैं। जब अगर मैं बात करूं परसेंटेज वाइज तो दोस्तों ऑलमोस्ट वन मंथ के अंदर या टू मंथ के अंदर हमें आरवीएनएल में 130% तक का target देखने को मिला है। दोस्तों काफी अच्छा, काफी बड़ा मल्टीपल रिटर्न देखने को मिल चुका है आरवीएनएल में, क्योंकि दोस्तों आरवीएनएल में जो न्यूज आई थी वो ऑब्वियसली काफी अच्छी, काफी बड़ी और एक ऐसी न्यूज थी जिसका हमें पूरे के पूरे जो stock है कंपनी पर जो न्यूज निकल के आई थी, जिस न्यूज को हमने कवर किया है उस वीडियो में जहां हमने ऑलरेडी रेलवे सेक्टर्स पर बनाए थे, तो आप उस वीडियो में उस न्यूज को भी अच्छे से देख सकते हैं। जो न्यूज थी जिसका पॉजिटिव इंपैक्ट इतना ज्यादा देखने को मिल रहा है और जो सेक्टर को लेकर न्यूज आई थी उसका पॉजिटिव इंपैक्ट इतना ज्यादा देखने को मिल रहा है कि stock में कंटिन्यू वॉल्यूम के साथ अपट्रेंड देखने को मिला है। ऑलरेडी 92 सॉरी 83, 84 की प्राइस पर वीकली पर एक ब्रेकआउट देखने को मिला। अब मुद्दे की बात पर आते हैं दोस्तों कि हमें अभी इस stock में क्या करना चाहिए। दोस्तों ऑब्वियसली सबसे पहले मार्केट में जो रूल्स है वो ये है रिस्क एंड रिवॉर्ड। अगर आप इस टाइम पर इस stock में एंट्री लेते हैं तो आपका रिस्क कहीं ना कहीं ज्यादा हो जाएगा, तो एंट्री तो आप न्यू एंट्री लेने के बारे में बिल्कुल ना सोचें। अब हम बात करेंगे एग्जिट के बारे में। दोस्तों एग्जिट का यह है कि आपको अगर 50% 60% के प्रॉफिट देखने को मिल रहे हैं शॉर्ट टर्म में, तो दोस्तों आप अपना 50% प्रॉफिट बुक कर ले, क्योंकि मार्केट में प्रॉफिट से पहले सेफ्टी ज्यादा जरूरी है। 50% को आप अपने हिसाब से कैरी कर सकते हैं मल्टीपल रिटर्न लेने के लिए लॉन्ग टर्म के व्यू से, लेकिन 50% को आप प्रॉफिट बुक कर ले। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट stock की, जो है Ircon International Ltd, जिसकी प्राइस चल रही है 86.95 और इस पर भी हमने वीडियो बनाया था। stock ने जब ब्रेकआउट दिया था, ऑलरेडी stock ने जो ब्रेकआउट दिया है डेली पर, वो दिया था 67 की प्राइस पर, और अभी stock ने काफी अच्छी रिटर्न भी दे दी है। stock आ चुका है 86 के समथिंग। दोस्तों सबसे पहले हम ये जानेंगे कि हमें अभी और कितना अप ट्रेंड देखने को मिल सकता है इस stock में, उसके बाद में इस पर डिस्कस कर लेंगे कि हमें अभी इस stock में एंट्री लेनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस stock में ऊपर की तरफ ऐसा कोई भी रेसिस्टेंस देखने को नहीं मिल रहा है। stock ने वीकली पर ब्रेकआउट देने के बाद में वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट देने के बाद में काफी अच्छे target दिखा दिए हैं। तो न्यू एंट्री कहीं ना कहीं इस stock में भी नहीं बनती है, लेकिन हमने इस stock पर भी वीडियो बनाया था और कब बनाया था, लास्ट वीक में बनाया था, जहां stock की प्राइस चल रही थी 65 67 के समथिंग, और क्लियर कहा था दोस्तों, आप वीडियो जाकर जरूर देखिए, क्लियर कहा था कि 84 85 के target देखने को मिल सकते हैं, जो हमें देखने को मिल चुके हैं। तो जिन लोगों ने भी एंट्री ली हुई है वो प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, न्यू एंट्री ना ले, ये दोनों stock में एंट्री ना ले। अब हम बात करेंगे लास्ट stock की, जो है IRFC, जिसकी प्राइस चल रही है 34.85। stock ने 2% की पॉजिटिव क्लोजिंग दी है। दोस्तों IRFC में ऊपर की तरफ 37 की प्राइस पर एक रेसिस्टेंस देखने को मिल रहा है, आप देख सकते हैं। अगर डेली पर आपको IRFC में 37 के ऊपर क्लोजिंग देखने को मिलती है तो दोस्तों आप IRFC के stock में भी एक एंट्री बना सकते हैं। ऑलरेडी यहाँ पर आप देख सकते हैं जो वीकली पर है, जो रिवर्सल देखने को मिला है 26 से काफी अच्छा देखने को मिला है। आप जितने भी रेलवे स्टॉक्स है उन्हें अच्छे से ट्रैक करें, जितने भी रेलवे स्टॉक्स है सब में हमें अच्छे रिटर्न देखने को मिले हैं लास्ट वन मंथ के अंदर। दोस्तों अब ये तीनों stock पर हमने टेक्निकली देखा है, बट दोनों stock में जो ऑलरेडी दो stock पर हमने इरकॉन और आरबीएनएल पे डिस्कस किया है उसमें एंट्री बन ही नहीं रही है, लेकिन आप अपने वॉच लिस्ट में आईआरएफसी को ऐड करके रखें, क्योंकि अगर आईआरएफसी वीकली पर 37 के ऊपर दिखता है तो दोस्तों आप आईआरएफसी में एक एंट्री बना सकते हैं। आपको आईआरएफसी में ऊपर की तरफ जो रिटर्न है वो काफी अच्छे देखने को मिल सकते हैं, 45 और 50 के भी target देखने को मिल सकते हैं अगर आईआरएफसी 37 के ऊपर क्लोजिंग देता है वीकली पर तो। और आपका जो एसएल रहेगा वो क्या रहेगा, 33 का एसएल मेंटेन करके, यानी कि वन इस टू थ्री के रेशियो से आप इस stock में एंट्री बना सकते हैं, क्योंकि वॉल्यूम काफी अच्छा है और इतने ज्यादा रिटर्न नहीं दिए हैं जितना हमें आरबीएनएल इरकॉन में देखने को मिले हैं। तो दोस्तों आप इस stock पे नजर बनाएं, इस stock में एंट्री ले भी सकते हैं, बट 37 की प्राइस के ऊपर। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, share करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जय हिंद।